जय श्री राम भक्तों। भक्तों, दीपावली पर यानी कि दीपावली से एक दो दिन पहले या दीपावली के दिन या एक दो दिन बाद अगर आपको ये जीव दिखाई देते हैं और वो भी आपके घर में, तो समझ लीजिए आपकी किस्मत खुल गई है। माता लक्ष्मी साक्षात आपके घर में आ गई हैं, क्योंकि ये संकेत दिखना कोई संयोग नहीं होता इस समय पर। ये किसी बहुत ही सौभाग्यशाली व्यक्ति को ऐसे जीव दिखाई देते हैं। तो देखो, सबसे जो पहला जीव है वो होता है अगर दीपावली के दिन या धनतेरस के दिन या अगले दिन, और अगर दीपावली के दिन ये संकेत मिल गया तो फिर तो कहना ही क्या है। सुबह सुबह या फिर किसी भी समय दिन में अगर आपके घर पर गौ माता आ जाए और आ कर के वो दरवाज़ा खटखटाए, कई बार क्या होता है गौ माता ऐसे मुंह मारती है या अपने पीठ से ऐसे हिला देती है गेट को, तो समझ लीजिए माता लक्ष्मी आई है आपके घर पे, क्योंकि गौ माता में माता लक्ष्मी का वास करता है और सभी देवी देवता गौ माता में हैं। तो अगर आ जाए तो अब देखो भाव ही सबसे बड़ा होता है। गौ माता आई, कई कहते हैं क्या है, सत्यानाश कर दिया, गेट खराब कर दिया, खटखटा रही है, गोबर कर दिया। अब भाव के कारण ही सब कुछ होता है। कहते हैं ना, जिसकी जैसी भावना वैसा ही फल पाया। गौ माता आई, आप गेट पर गए, आपने देखा कि गौ माता है, तो आप उस समय ये भाव लेके आए अपने अंदर कि माता लक्ष्मी साक्षात मेरे घर पे आई हैं। उन्हें प्रणाम करें, मन से प्रणाम करें और उनको अगर कुछ खिला सकते हैं, रोटी वगैरह तो प्रतिदिन ही खिलाते हैं, तो उस दिन उनको मीठी रोटी खिला दें, तो समझ लीजिए कि आपसे माता लक्ष्मी अत्यंत अत्यंत प्रसन्न हो गई और वो आपके घर से जाएंगे नहीं। भाव आप ये रखना है कि माता लक्ष्मी साक्षात मेरे घर पे आई हैं। उन्हें अच्छे से खिला के कुछ विदा कीजिएगा, उन्हें प्रणाम करें। और तो दूसरा ये संकेत है भक्तों, एक तो हो गया गौ माता का, दूसरा संकेत ये बहुत बहुत ही मतलब दिखाई देना दुर्लभ है, लेकिन जिसके ऊपर उसकी कृपा हो जाती है उसे अवश्य ही दिखाई दे जाता है। वो है कि माता लक्ष्मी है, वो उल्लू उनका वाहन है। उल्लू उनका वाहन इसलिए है क्योंकि उल्लू रात भर जागता है। तो जब माता लक्ष्मी ने अपना जो वाहन चुना था तो उन्होंने कहा था देवताओं से कि आज रात को मैं बाहर निकलूंगी और उस समय जो भी जागता हुआ मिलेगा सबसे पहले मुझे मिलेगा और जागता हुआ मिलेगा वही मेरा वाहन होगा। तो सभी जीव जंतु उस समय सो गए। तो उल्लू एक ऐसा पक्षी होता है जो रात को जागता है, तो उल्लू जाग रहा था, तो माता लक्ष्मी ने उल्लू को अपना वाहन बनाया। अगर आपको उल्लू दिखाई दे जाए आपके घर में दीपावली के दिन या पहले या अगले दिन, तो समझ लीजिए माता लक्ष्मी आपके घर में आ गई हैं, आपकी किस्मत खुल गई है। क्योंकि जिस घर में माता लक्ष्मी आ जाती हैं उस घर में तो खुशियाँ आ जाती हैं, कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती। तीसरा संकेत, कई बार ये मतलब होता है, ये हमने खुद ऐसा मतलब देखा है अपनी आँखों से। जैसे आपने दीपावली की पूजा की और पूजा करने के बाद आप सो जाते हो या आप जगते भी हो, तो अगर आप सुबह उठकर देखते हो आपके घर में माता लक्ष्मी के पैरों के निशान बनते हुए दिखे और आपके घर के अंदर की तरफ आ रहे हैं। वो किसी भी जीव जंतु के हो सकते हैं, बिल्ली जैसे लग सकते हैं और किसी जीव के हो सकते हैं, मतलब पैरों के निशान लगेंगे कि आपको कुछ अंदर आया है चल के। तो समझ लीजिए माँ लक्ष्मी आपके घर में आई हैं और वो स्थायी रूप से आपके घर में रहेंगी। एक और संकेत बताते हैं, दीपावली के दिन आपके घर में पाँच साल से कम उम्र की कन्या अगर आ जाए तो कन्या में वैसे तो सभी स्त्रियाँ, सभी माताएं, बहनें इस लक्ष्मी का ही रूप होती हैं, लेकिन पाँच साल से अगर छोटी कन्या आपके घर में आ गई और वो आके हंसती है, मुस्कुराती है, तो आपको ये समझ लीजिए कि ये भाव भाव आपको ये रखना है कि ये माता लक्ष्मी साक्षात मेरे घर में आई हैं। तो उनका अच्छे से उन्हें खिलाएं, उनसे उनकी सेवा करें, उनसे अच्छे से बात करें, उन्हें कुछ गिफ्ट दें, उपहार दें। ये समझे कि ये मेरे माता लक्ष्मी की ही सेवा कर रहा हूँ और माता लक्ष्मी के उनके चरण स्पर्श करें कन्या के। और उनकी अगर ऐसी कन्या आ जाए तो उनकी नाभि को छुएं, क्योंकि नाभि में माता लक्ष्मी का वास होता है और नाभि को छू करके अपने आज्ञा चक्र से लगाएं। तो भक्तों ये समझ लीजिए कि आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थायी वास हो गया है। तो अगर आपको इनमें से एक भी संकेत मिलता है तो आपकी किस्मत निश्चित ही खुलेगी। पूर्ण भरोसा, पूर्ण विश्वास रखिएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्ता।